तो दोस्तों Education News Update की एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत है और आज आपके लिए शिक्षा जगत से जुड़ी कुछ नई नई जानकारियां वो लेकर आया हूं। मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो चलिए न्यूज अपडेट की शुरुआत करते हैं। और दोस्तों आज का पहला और सबसे बड़ा अपडेट REET एग्जाम 2021 को लेके, और अपडेट ये है कि REET एग्जाम 2021 सेकंड लेवल की भर्ती वो रद्द हो गई है। अब नए सिरे से रीट की एग्जाम होने वाली है। हालांकि फिलहाल केवल सेकंड लेवल की भर्ती को रद्द किया गया है, फर्स्ट लेवल की जो भर्ती है उसे रद्द नहीं किया गया। अब बासठ हजार पदों के लिए रीट की जो एग्जाम है वो होने वाली है। और खास बात यह है कि अब रीट का जो प्रमाण पत्र है वो आजीवन है वो मान्य होगा। अब इसका मतलब यह है कि यदि आपको राजस्थान में थर्ड ग्रेड का टीचर बनना है तो इसके लिए एक नहीं दो परीक्षाएं हैं वो आपको देनी होगी। एक परीक्षा रीट की जो कि पात्रता का टेस्ट होगा और दूसरा मेन सब्जेक्ट के लिए टेस्ट या परीक्षा होगी, तब जाके आप राजस्थान में थर्ड ग्रेड का टीचर है वो बन सकेंगे। चलिए अगले अपडेट की बात करते हैं। और दोस्तों अगला जो अपडेट है वो RBSE Board अजमेर से, और अपडेट ये है कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर के नए सचिव मेघना चौधरी को बना दिया गया है, अपना पदभार ग्रहण कर लिया है। और इसी के साथ लक्ष्मी नारायण मंत्री को बोर्ड का प्रशासक है वो बना दिया है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, देखिए राजस्थान में REET एग्जाम 2021 पेपर लीक मामले को लेके डीपी जारोली और साथ में पूर्व जो सचिव है अरविंद सेगवा को बर्खास्त है वो कर दिया था। अब उनके ही स्थान पर यहां पर मेघना चौधरी को नया सचिव वो बनाया गया है। हालांकि फिलहाल बोर्ड का अध्यक्ष की नियुक्ति वो नहीं की गई है, जल्द ही उनकी भी नियुक्ति है वो की जाएगी। चलिए अगले अपडेट की शुरुआत करते हैं और अगला अपडेट भी RBSE Board से है और अपडेट है कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं को लेकर। बहुत बार साथियों ने इस बारे में मुझसे पूछा है कि 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं कब तक होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे नया जो अपडेट ये है कि 10वीं और 12वीं की जो बोर्ड परीक्षाएं हैं तय सीमा पे होंगे। बोर्ड के द्वारा पूर्व में जो टाइम टेबल जारी किया गया था उसी के अनुसार बोर्ड की परीक्षाएं होने वाली हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो बोर्ड की परीक्षाएं हैं वो मार्च महीने से शुरू होंगे। हालांकि फिलहाल तो देखिए जो पुराना वाला जो टाइम टेबल बोर्ड के द्वारा जारी किया गया उसी आधार पर ये परीक्षाएं होने वाली हैं, लेकिन यदि टाइम टेबल में किसी प्रकार का कोई चेंजमेंट होता है तो बोर्ड के द्वारा इसकी सूचना वो दी जाएगी और मैं भी आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी है वो जरूर दूंगा। तो कहने का मतलब है कि तय सीमा पे 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं होने वाली हैं, बोर्ड अपनी तैयारी में है वो लगा हुआ है। चलिए अगले अपडेट की बात करते हैं और अगला अपडेट भी RBSE Board है प्रैक्टिकल एग्जाम 2022 को लेके। तो दोस्तों यहाँ पे RBSE Board के द्वारा पहले प्रैक्टिकल एग्जाम 2022 है वो पोस्टपोन्ड है वो कर दी, लेकिन जल्द ही प्रैक्टिकल एग्जाम वो शुरू होने वाली है क्योंकि बोर्ड भी इसी की तैयारी में लगा हुआ है।
आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि पहले RBSE Board अजमेर के द्वारा जो प्रैक्टिकल एग्जाम 2022 से वो 17 जनवरी 2022 से शुरू होनी थी, लेकिन कोविड 19 के चलते हुए इन परीक्षाओं को है वो पोस्टपोन कर दिया। लेकिन फिलहाल बोर्ड की मंशा बन गई है कि वो जल्द ही प्रैक्टिकल एग्जाम है वो करवाने वाला है। चलिए अगले अपडेट की शुरुआत करते हैं और अगला अपडेट भी RBSE Board अजमेर से है। और अपडेट ये है कि RBSE Board अजमेर के द्वारा CWSN category student यानी डिसेबिलिटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को डिसेबिलिटी का प्रमाण पत्र है वो जारी करने जा रहा है। तो ऐसे में ऐसे स्टूडेंट जो कक्षा 10वीं और 12वीं के बोर्ड फॉर्म में शारीरिक विकलांगता का दोष नहीं दिखाया है तो अपना फॉर्म वो अपडेट करवा लीजिएगा, ताकि बोर्ड के द्वारा ऐसे स्टूडेंट को CWSN का सर्टिफिकेट है वो जारी किया जा सके, क्योंकि इस सर्टिफिकेट के द्वारा काफी सारे स्टूडेंट को कई प्रकार के लाभ हैं बोर्ड के द्वारा दिए जाते हैं। तो ऐसे में यदि आपने बोर्ड में अपनी जानकारी नहीं भरी है CWSN category की, तो अपना बोर्ड फॉर्म वो अपडेट कर लीजिएगा। इसके अलावा भी यदि बोर्ड के द्वारा इस प्रकार का ये सर्टिफिकेट जारी किया जाता है तो ऐसे स्टूडेंट जिनमें शारीरिक विकलांगता का दोष है तो उनको भी सरकार के द्वारा कई प्रकार की सुविधाएं वो प्रदान की जाती हैं। चलिए अगले अपडेट की शुरुआत करते हैं और अगला अपडेट कक्षा पांचवी बोर्ड परीक्षा 2022 को लेके। कक्षा पांचवी बोर्ड परीक्षा 2022 को लेकर स्कूल साथियों के दिमाग में यह संशय बना हुआ था, क्या इस बार कक्षा पांचवी बोर्ड परीक्षा 2022 आयोजित करवाई जाएगी या नहीं करवाई जाएगी, क्योंकि इससे पहले शिक्षा विभाग के द्वारा यह घोषणा की गई थी कि पांचवी बोर्ड परीक्षा 2022 वो आयोजित करवाई जाएगी, लेकिन इसके बाद कोई भी सूचना विभाग की तरफ से नहीं आई थी। तो ऐसे में स्कूल साथी वो कंफ्यूज हो गए। तो इसी को लेकर अपडेट और अपडेट यह है कि राजस्थान शिक्षा विभाग के द्वारा कक्षा पांचवी बोर्ड परीक्षा 2022 की तैयारी में जुट गया है। अब जल्द ही कक्षा पांचवी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए बोर्ड फॉर्म है वो भरवाए जाएंगे और बोर्ड परीक्षा है वो बोर्ड पैटर्न पर होगी। हालांकि फिलहाल कोई आधिकारिक सूचना नहीं है, केवल इस पे विचार विमर्श चल रहा है कि जल्द ही कक्षा पांचवी के बोर्ड फॉर्म है वो भरवाए जाएंगे। अब जैसे ही बोर्ड फॉर्म शुरू हो जाएंगे या फिर कोई आधिकारिक घोषणा आएगी तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में यही मैं अपडेट है आपको बताने वाला था। बताना इन अपडेट में आपको कौन सा अपडेट है सबसे अच्छा लगा और कौन सा अपडेट है वो सबसे खराब लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।